नमस्कार, कैसे हैं आप सब? मैं पंकज दुबे एक बार फिर से hope and learn चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। आज का जो हमारा विषय है वो झारखंड की जलवायु है। हम झारखंड के क्लाइमेट के बारे में आज पढ़ने वाले हैं और ये बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है JSSC, JPSC या किसी भी झारखंड के कॉम्पिटिटिव एग्जाम की अगर मैं बात करूं। अगर आपको हमारे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं तो कृपया इसे शेयर, लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हमारे इंग्लिश और हिंदी में सारे लेक्चर्स की PDF को हासिल करने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन करें। वहाँ आपको हमारे सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। इससे पहले भी हमने भूगोल में जितने भी लेक्चर शूट किए हैं वो सारे आपको वहाँ पे बड़े आसानी से मिल जाएंगे। तो मैं आपको इस विषय को शुरू करने से पहले ये बता दूं कि हमने कौन-कौन से लेक्चर्स ऑलरेडी शूट करे हुए हैं। भूगोल के संदर्भ में अगर मैं बताऊं तो झारखंड के भूगोल का परिचय, इसे हमने दो अलग-अलग हिस्सों में शूट किया। कृषि एवं सिंचाई, भूगर्भिक संरचना, झारखंड का धरातलीय स्वरूप, झारखंड की नदियां, इसे भी हमने दो अलग-अलग हिस्सों में बनाया है। झारखंड के जलप्रपात, झारखंड के गरम, गर्म जलकुंड। तो जितने भी हिस्से हैं इसे हमने कोशिश की है बृहद जानकारी देने की इसमें। और आज जो हमारा विषय है वो झारखंड का जलवायु है, लेकिन मैं चाहूँगा अगर आप झारखंड के जलवायु से पहले भारत की जलवायु को थोड़ा बहुत समझ लें तो झारखंड के जलवायु को समझना हमारे लिए काफ़ी आसान हो जाएगा। और इस संदर्भ में मैं आपको एक डायग्रामेटिक एक्सप्लेनेशन देना चाहूँगा। शुरुआत करते हैं वर्ल्ड के ग्लोब से। तो अगर मैं ग्लोब की बात करूं तो तीन बड़ी महत्वपूर्ण रेखाएं हैं ग्लोब में, जिसकी चर्चा अक्सर भूगोल पढ़ते अध्यापक और विद्यार्थी जरूर करते हैं। जी हाँ, सबसे पहले जो ऊपर वाली रेखा है साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ पे, साढ़े तेईस डिग्री साउथ पे सबसे निचली रेखा, और ये बीच वाली रेखा आपको पता है ये जीरो डिग्री बिल्कुल सेंटर पे होती है। अंग्रेजी में इसे हम इक्वेटर और हिंदी में हम इसे भूमध्य रेखा कहते हैं, भूमध्य रेखा, और इंग्लिश में हम इसे इक्वेटर कहते हैं। सबसे ऊपर वाली रेखा को हम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा कहते हैं, और सबसे निचली रेखा साढ़े तेईस डिग्री साउथ, इसे हम ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न या हिंदी में मकर रेखा कहते हैं। इन तीनों रेखाओं को समझना जलवायु के लिए किसी भी क्षेत्र के बहुत अहम है। ऐसा क्यों है? जो सूर्य की रेखा होती है, सूर्य की जो किरणें होती है, सूर्य की जो ऊर्जा होती है, वो इस साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ और साढ़े तेईस डिग्री साउथ के बीच सबसे मैक्सिमम होती है, यानी कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच सबसे मैक्सिमम होती है और भूमध्य रेखा पे सबसे तीव्र होती है। तो जाहिर सी बात है हमारा भारतवर्ष भी इन्हीं रेखाओं के बीच स्थित है, बल्कि जो कर्क रेखा है वो भारत रेखा भारतवर्ष को दो बराबर हिस्सों में बांटती है।
तो ऐसे में गौरतलब बात यह है कि भारतवर्ष का जो क्लाइमेट है, जो जलवायु है, वो जाहिर तौर पे गर्म होगा और जहाँ गर्मी ज़्यादा होती है वहाँ डेफिनेटली वर्षा भी ज़्यादा होती है, इसलिए मानसून भी होगी और गर्म भी होगी। तो भारत की जो जलवायु है वो उष्णकटिबंधीय कही जाती है, यानी वो ट्रॉपिकल क्लाइमेट कही जाती है। और ट्रॉपिकल नाम से पता लग रहा है, आप देख सकते हैं ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, क्योंकि दोनों ट्रॉपिक्स के बीच में हमारा कंट्री लाई करता है। इसी वजह से यहाँ पे जो वेदर कंडीशन है, जो क्लाइमेटिक कंडीशन है, वो ट्रॉपिकल है, यानी उष्णकटिबंधीय है। तो सबसे पहले मैंने आपको ये बता दिया कि भारत की जो जलवायु है वो उष्णकटिबंधीय है। तो अब हम बात करेंगे झारखंड की जलवायु की, इसी संदर्भ को आगे बढ़ाते हुए। तो झारखंड की जलवायु में सबसे पहली चीज जो लिखी हुई है वो उष्णकटिबंधीय है। अंग्रेजी वाले स्टूडेंट ध्यान दें, इसे हम ट्रॉपिकल क्लाइमेट कहते हैं। उष्णकटिबंधीय अवस्थिति एवं मानसूनी हवाओं के कारण झारखंड की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसूनी प्रकार की है। तो झारखंड का क्लाइमेट है वो ट्रॉपिकल है, वजह मैंने आपको पहले बता दिया। कर्क रेखा जिसकी हम बात कर रहे थे, यानी साढ़े तेईस degree north, tropic of Cancer, ये झारखंड राज्य के लगभग मध्य से होकर गुजरती है। भारत में कर्क रेखा आठ राज्यों से गुजरती है: गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा एवं मिजोरम। ये बहुत ही अहम किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जो आठ राज्य हैं भारत के जहां से कर्क रेखा गुजरती है। मैंने पहले भी बताया जो कर्क रेखा है वो भारत को ऑलमोस्ट दो बराबर हिस्सों में बांटती है। लेकिन झारखंड के संदर्भ में गौरतलब बात यह है कि कर्क रेखा पर स्थित झारखंड के जो स्थल हैं, जो जगह हैं, वो है नेतरहाट, किस्को, ओरमांझी, गोला, मुरहुलमुदी, गोपालपुर, पोखन्ना, गोसाईडी, झालबरदा एवं पालकुदरी। ये वो अहम स्थल हैं झारखंड के जहां से कर्क रेखा गुजरती है। अगर मैं मौसम की बात करूं, झारखंड के ऋतु की बात करूं, तो राज्य के विभिन्न क्षेत्रों में स्थानीय कारणों से मौसम में थोड़ा बहुत अंतर पाया जाता है। आपको पता है झारखंड में कुछ ना कुछ स्थानीय कारण है, कहीं पे पठार है, कहीं समतल जमीन है, जिसकी वजह से अलग अलग क्षेत्रों में ज़्यादा तो नहीं पर थोड़ा बहुत अंतर जरूर पाया जाता है। रांची में मौसम सुहाना रहता है और यहाँ का तापमान 38 डिग्री सेल्सियस से ऊपर बहुत कम ही पाया जाता है, यानी आप कह सकते हैं एक मॉडरेट क्लाइमेट, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं, बहुत ज़्यादा उष्ण भी नहीं, बहुत ज़्यादा आर्द्र भी नहीं। जबकि पलामू का तापमान 45 डिग्री सेंटीग्रेड पहुंचना आम बात है। यानी झारखंड में आप देख सकते हैं क्षेत्रीय विभिन्नताओं की वजह से एक रांची क्षेत्र ऐसा है जहां पे 38 डिग्री से ऊपर आमूमन देखने को नहीं मिलता है, लेकिन पलामू में 45 डिग्री सेल्सियस यानी भीषण गर्मी महसूस होती है। कल कारखाने के कारण जमशेदपुर का मौसम गर्म रहता है। आपको पता है जमशेदपुर में कारखाने ज़्यादा हैं।
बोकारो व धनबाद कोयले के कारखानों के कारण गर्म इलाके हैं। तो यहाँ पे धनबाद की अगर मैं गौरतलब बात करूँ तो ये पूरी तरह धनबाद और झरिया जो है वो कोयले के ऊपर हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे हमेशा कोयले की गर्मी सुलगती रहती है और इन खानों की वजह से यहाँ पे गर्म काफ़ी ज़्यादा होती है। हज़ारीबाग की अगर मैं बात करूँ तो हज़ारीबाग का जो मौसम है वो बहुत सुहाना है, क्योंकि यहाँ जंगल बहुत हैं और कल कारखाने नगण्य हैं। तो यहाँ पे मौसम सुहाने होने की सबसे बड़ी वजह यही है कि यहाँ पे जंगल ज़्यादा है, कारखाने कम हैं। इससे एक और अहम बात हमें सीखने को मिलती है कि हम जितना पेड़ लगाएंगे अपने क्लाइमेटिक कंडीशंस को उतना ही कंट्रोल करेंगे। झारखंड में मुख्यतः तीन प्रकार के मौसम ऋतु पाए जाते हैं, बिल्कुल भारतवर्ष की तरह, ग्रीष्म, वर्षा एवं शीत, समर, मानसून एंड विंटर्स। ग्रीष्म ऋतु मार्च मध्य से जून तक। अगर मैं वर्षा ऋतु की बात करूं तो ठीक जहां से ग्रीष्म ऋतु खत्म होती है यानी मध्य जून से अक्टूबर तक, और शीत ऋतु की बात करूं तो नवंबर और फरवरी तक। सबसे पहले हम जिक्र करेंगे ग्रीष्म ऋतु की, तो ये मार्च मध्य से स्टार्ट हो जाता है और तकरीबन तकरीबन जून तक एंड हो जाता है। तो इसका आरंभ मार्च के महीने से होता है। यहाँ का मौसम जो औसतन तापमान है वो 29 डिग्री सेल्सियस से 45 डिग्री सेल्सियस के बीच रहता है। आप देख सकते हैं अधिकतम 45 डिग्री सेल्सियस के आसपास और न्यूनतम 29 डिग्री सेल्सियस। राज्य का सर्वाधिक गर्म महीना मई होता है। मई में पूरे राज्य में भीषण गर्मी पड़ती है और राज्य का अधिकतम तापमान 40 डिग्री या उसके पार चला जाता है। अमूमन तौर पे झारखंड का मई के आसपास जो तापमान है अधिकतम वो 40 के करीब या 40 से ऊपर चला जाता है। राज्य का सबसे गर्म स्थल जमशेदपुर, ये बहुत ही अहम पॉइंट, राज्य का जो सबसे गर्म स्थल है वो जमशेदपुर है। इस ऋतु में पठार के उत्तर पूर्वी भाग में निम्न दाब होने के कारण पछुआ पवन बंद हो जाती है एवं वातावरण शांत हो जाता है। मैं जरा इस पॉइंट को एक्सप्लेन करना चाहूंगा। जो ग्रीष्म ऋतु है इसमें पठार के उत्तर पूर्वी भाग में निम्न दाब होने के कारण यानी लो प्रेशर एरिया क्रिएट हो जाता है। कहां पे? पठार के उत्तर पूर्वी भाग में। इसकी वजह से पछुआ पवन बंद हो जाती है। यानी अगर मैं पछुआ पवन को इंग्लिश टर्मिनोलॉजी में बोलूं तो इसे आप वेस्टर्लीज के नाम से जानते हैं। तो लो प्रेशर जब जब चलती है तो वेस्टर्लीज जो है वो बंद हो जाती है और इसके बंद होने की वजह से वातावरण शांत हो जाता है। यहाँ मई के महीने में बंगाल के काल बैशाखी, जिसे हम नॉर्वेस्टर्स के नाम से जानते हैं, इसके प्रभाव से थोड़ी बहुत बारिश यहाँ पे ज़रूर होती है, बहुत ज़्यादा तो नहीं। और इस प्रकार की वर्षा को आम्र बौछार कहा जाता है, जिसे हम अंग्रेजी में मैंगो शॉवर के नाम से जानते हैं, क्योंकि ये आम के उत्पादन के लिए काफ़ी लाभदायक है, इसलिए हम इस नाम से जानते हैं। बहुत अधिक बारिश तो नहीं होती, लेकिन मई के महीने में बंगाल के काल बैशाखी के प्रभाव से थोड़ी बहुत बारिश यहाँ पे ज़रूर होती है। इससे आम के प्रोडक्शन में काफ़ी फायदा होता है। इस ऋतु में हवा प्रायः गर्म होती है, किंतु रांची, हजारीबाग व देवघर के इलाकों में शाम के बाद हवा ठंडी हो जाती है। तो स्थानीय विभिन्नताओं की वजह से आप देख सकते हैं तापमान में जो फर्क है। दूसरे ऋतु की बात करें तो वर्षा ऋतु मानसून, ये मध्य जून से स्टार्ट होती है, जहां पे ग्रीष्म ऋतु खत्म होती है और अक्टूबर के एंड तक चलती है। झारखंड में वर्षा का आगमन मध्य जून यानी 15 के आसपास हो जाता है। वर्षा मुख्यतः यहाँ पे दक्षिण पश्चिम मानसून के द्वारा होती है।
यानी आप इंग्लिश में इसे कह सकते हैं साउथ वेस्ट मानसून। तो मानसून के बड़े सारे टाइप्स हैं और उसमें से एक साउथ वेस्ट भी है। मुख्यतः वर्षा जो झारखंड में होती है वो दक्षिण पश्चिम मानसून के द्वारा होती है। झारखंड में वर्षा दक्षिण पश्चिम मानसून की दोनों शाखाओं, बंगाल की खाड़ी एवं अरब सागर शाखाओं से होती है। आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, अगर भारत के निचले पेनिनसुलर पार्ट को बनाऊं तो इधर हमारा अरब सागर और इधर हमारे बंगाल की खाड़ी यानी बे ऑफ बंगाल है, और दोनों की तरफ से जो हवा है वो प्रेशर बनाती है हमारे भारतवर्ष पे। तो यहाँ जो दक्षिणी पश्चिम मानसून है इन दोनों शाखाओं की वजह से होती है। ये मानसून की दो अलग अलग शाखाएं, इन दोनों शाखाओं की वजह से दक्षिण पश्चिम मानसून होती है जो झारखंड के लिए रिस्पॉन्सिबल है। वर्षा का सामान्य वितरण से यह स्पष्ट होता है कि वर्षा की मात्रा दक्षिण से उत्तर की ओर एवं पूरब से पश्चिम की ओर घटती है। तो जो यह वर्षा का यहाँ पे वितरण है, जो डिस्ट्रीब्यूशन है रेनफॉल का, वो ये है कि वो दक्षिण से उत्तर की ओर और पूरब से पश्चिम की ओर घटती है। तो अगर मैं बात करूं इस डायरेक्शन में तथा इस डायरेक्शन में, इस प्रकार ये वर्षा का जो डिस्ट्रीब्यूशन है सामान्य तौर पे वो होता है। दूसरे ऊंचे भूभागों में अपेक्षाकृत अधिक वर्षा होती है, जबकि निचले भूभागों में कम होती है। वर्षा की दृष्टि से झारखंड मध्यम वर्षा का प्रदेश है, बहुत अधिक भी नहीं कह सकते, बहुत कम भी नहीं कह सकते। और झारखंड में वर्षा का वार्षिक औसत 140 सेंटीमीटर है। ये बहुत ही अहम हिस्सा, जो मेजरमेंट है रेनफॉल की यहाँ पे एवरेज, वो औसतन 140 सेंटीमीटर है। पाट क्षेत्र में स्थित नेतरहाट का पठार, जो कि 1000 मीटर से अधिक ऊंचा है भूभाग से, झारखंड का सर्वाधिक वर्षा का क्षेत्र है, जहां 180 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेतरहाट, जिसके तापमान के बारे में मैंने बोला कि बहुत मॉडरेट होता है, यहाँ पे सर्वाधिक वर्षा होती है और 180 सेंटीमीटर से भी अधिक वर्षा हो सकती है। आप देख सकते हैं फर्क औसतन और नेतरहाट में। चाईबासा का मैदानी क्षेत्र 300 मीटर की ऊंचाई पर है लगभग भूभाग से, और इस वजह से यहाँ पे कम वर्षा होती है, ऊंचाई कम होने की वजह से। अगर मैं आखिरी ऋतु की बात करूं, शीत ऋतु यानी विंटर्स, तो ये नवंबर से फरवरी तक इसका जो रेंज है, इसकी जो काल है, अवधि है, वो है। शीत ऋतु का आरंभ नवंबर महीने में हो जाता है और शीत ऋतु में यहाँ का तापमान प्रायः 15 से 21 डिग्री सेल्सियस तक होता है। राज्य का सर्वाधिक ठंडा महीना जनवरी होता है। तो सबसे ग्रीष्म में सबसे गर्म महीना जो है वो मई है और सबसे सर्वाधिक ठंडा महीना जो है वो जनवरी है। राज्य का सर्वाधिक ठंडा स्थान नेतरहाट है, जहां का तापमान जनवरी महीने में कभी-कभी 7 सेंटीग्रेड से भी नीचे चला जाता है। यह भी बहुत ही अहम हिस्सा। आपने नेतरहाट के बारे में दो बेहतरीन चीज़ें सीखी कि यहाँ पे 7 सेंटीग्रेड से भी नीचे तापमान चला जाता है और पीछे आपको कारण भी पता है कि यहाँ बारिश 180 सेंटीमीटर से भी ऊपर तक चली जाती है। तो बहुत ही मॉडरेट क्लाइमेट यहाँ का है, ज़्यादा गर्मी भी नहीं होती और ठंड में काफ़ी ठंड पड़ती है। अगर मैं बात करूँ शीत ऋतु की, तो मैं इसकी वजह बता दूं, नॉर्थ वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस।
मैंने पीछे भी बात की थी उत्तरी पश्चिमी की, तो जो नॉर्थ वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस है ये उत्तरी पश्चिमी जो हवा में सामयिक व्यवधान होती है उसके कारण कभी-कभी हल्की बारिश हो जाती है। तो उत्तरी पश्चिमी व्यवधान होने की वजह से, नॉर्थ वेस्टर्न डिस्टर्बेंस होने की वजह से, ये भी एक मानसून का टाइप है जिसकी वजह से कभी-कभी हल्की बारिश हो जाती है, जो राबी फसलों के लिए काफ़ी उपयोगी है। ये मैं आपको बता दूं, जो राबी क्रॉप्स होते हैं हमारे, जो विंटर क्रॉप्स होते हैं, उसके लिए बहुत उपयोगी है, क्योंकि उसके उत्पादन के लिए ये जो हल्की बारिश होती है ये बहुत ही लाभदायक है। ठीक जैसे मैंगो शावर के लिए, मैंगो के उत्पादन के लिए मैंगो शावर था, और उसी तरह ये जो उत्तरी पश्चिमी सामयिक व्यवधान है इसके कारण कभी-कभी जो हल्की बारिश होती है वो राबी फसलों के लिए काफ़ी उपयोगी है। तो आपने झारखंड के ये पहले पार्ट को आपने सीखा। यहाँ पे हमने भारत की जलवायु के संदर्भ में झारखंड की जलवायु को समझाया आपको, और ये पहला हिस्सा है। हम जल्दी लौटेंगे दूसरे हिस्से के साथ भी। हमारे वीडियो को सराहते रहें और लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।